एक जंगल में रिंकु और पिंकु नाम की दो भेने रहा करती थी दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करती थी रिंकु को गाउ में रहना पसंद था पर पिंकु को शेहर में रहना पसंद था दोनों का सववाव बिलकुल अलग था रिंकु पिंकु से कहती है पिंकु तो रोज सुबह सुबह कहां चली जाती है मुझे बताती जाया कर मुझे तीरी चिंटा रहती है पिंकु कहती है दीदी आप मेरी चिंता मत क्या करो मैं अब बड़ी हो गई हूँ मुझे वैसे भी यहां मन नहीं लगता मुझे तो शेहर में रहना पसंद है दीदी गाउं की जिंदिगी बहुत दिकार है दीदी रिंकु कुछ नहीं कह पाती बस चुप-चाप रहे जाती है एक दिन शेहर से कुछ पक्षी पिंकु से मिलते है और उसे शेहर ले जाने को कहते है तुम हमारे साथ चलो शेहर में तुम्हें बहुत कुछ मिलेगा पिंकु बहुत खुश हो जाती है और कहती है यह तो मेरा सपना है शेहर में रहने का, वहां बसने का रिंकु को जब यह बात पता चलती है तो वह दुखी हो जाती है पर अपनी छोटी बेहन की खुशी के आगे कुछ नहीं कह पाती पिंकु शेहर चली जाती है और कुछ दिनों बाद रिंकु से पिंकु मिलने आती है और कहती है ओ दीदी कैसी हो रिंकु हाँ, मैं ठीक हूँ तू सुना तू कैसी है दीदी मैं तो बोहुत मज़ी में हूँ गाओ के जीवन से वहां का बहुत अच्छा जीवन है दीदी वो पिंकू को खुश देखकर बहुत खुश होती है और पिंकू अपने शहर वापस लौट जाती है जब समय पीता जाता है शहर के वातवरंड से वह परिशान होने लगती है बहुत कर्मी, पानी भी नहीं मिलता पिंकू को अपने गाउं की याद आती है, सोचती है काश मैं अपने गाउं के जंगल में रहती अपनी बेहन के पास होती, जो मुझे बहुत प्यार करती है मेरा कितना ख्याल रखती है मेरी दीदी अब मैंने फैसला कर लिया है मैं अपने गाउं वापस जाऊंगी पिंकू अपने गाउं वापस आ जाती है और अपनी बेहन के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है